प्यारे बच्चों नमस्कार, कैसे हो, क्या हाल चाल है? बढ़िया है ना? मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग जहां भी होंगे वहां मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। आज का टॉपिक है समाकलन। समाकलन आपके क्लास का, इंटरमीडिएट क्लास का सबसे ज़्यादा माना जाने वाला कठिन चैप्टर है और इसी चैप्टर को आसान बनाने के लिए मैं इस वीडियो के अंदर आया हूं। आप मुझे दो चार दस बीस मिनट समय दीजिए, मैं आपकी हर एक समस्या का समाधान करने की कोशिश करूंगा। चलिए शुरुआत करते हैं आज के पहले सवाल से। आज का पहला सवाल हमारा है, ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा। काश, ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा, काश थ्री एक्स का समाकलन क्या होगा। आज का पहला सवाल यही है। बहुविकल्पी क्वेश्चन भी आठ दस क्वेश्चन आते हैं यूपी में, पचास क्वेश्चन बिहार में, बाकी अलग अलग राज्यों में भी अलग अलग क्वेश्चन आते हैं, लेकिन बहुविकल्पी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जरूर आते हैं। तो अगर ऑब्जेक्टिव में ये आ गया तो आप कैसे करोगे, धड़ाक से उत्तर कैसे लाओगे, आज मैं आपको वही बताने वाला हूँ। इससे पहले एक गंभीर सूचना आपके लिए, अगर आप चाहते हो मेरे साथ जुड़ करके वीडियो कॉल पर फेस टू फेस आमने सामने बात करके पढ़ना, जैसे व्हाट्सएप पर आप दोस्तों से बात करते हो ना, दोनों साइड का वीडियो देखता है, बात होती है, वैसे ही अगर इसी डिजिटल बोर्ड पर मेरे साथ वीडियो कॉल पे आप बात करते हुए पढ़ना चाहते हो तो आप इस नंबर पर संपर्क कर लेना। इसी नंबर पर व्हाट्सएप पर लिख देना कि सर मुझे वीडियो कॉल पढ़ना है, ठीक है। मैं आपको फ्री में पाँच दिनों तक वीडियो कॉल पे पढ़ाऊंगा। फ्री फंड में पाँच दिनों तक वीडियो कॉल क्लास फ्री है आपके लिए, फाइव डेज। इस नंबर पर आप लिख दीजिएगा सर मुझे पाँच दिन वाला वीडियो कॉल क्लास ज्वाइन करना है, बस मैं आपको पढ़ाऊंगा, आप पढ़ेंगे समझेंगे, उसके बाद खुद आप कहेंगे कि सर मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, ठीक है। और ये सब सवाल तो अभी आपको बता ही दे रहा हूँ कैसा है ये, ध्यान से देखिए। कास थ्री एक्स का समाकलन हो जाएगा साइन थ्री एक्स, बटे में कितना लिखना है, बटे में सिर्फ इसी को लिखना, तीन को, बटे में इसी को लाएंगे यहाँ नीचे, ठीक है ना। ये तीन कहाँ जाएगा, इसके नीचे आ जाएगा, अकेले आएगा, अकेले ऐसे देखिए, प्लस ये हो गया आंसर। बोलिए हो गया ना। दूसरा सवाल, कास टू एक्स का समाकलन क्या होगा, कास टू एक्स का समाकलन बोलिए, कास टू एक्स का उसी तरह से होगा साइन टू एक्स बटे में दो, देखिए साइन टू एक्स बटे में दो प्लस सी, जी हो गया इसका आंसर। ये बटे में दो आया कहाँ से, जो एक्स के बगल में गुणांक रहेगा वही बटे के नीचे आएगा। ये ट्रिक है ऑब्जेक्टिव सवाल को हल करने का।
इसके अलावा आप गौर से देखिए, कास पी एक्स का समाकलन अगर कोई पूछ दे ऐसे कि बताओ कास पी एक्स का यक्स के सापेक्ष समाकलन क्या होगा, तो घबराना मत भाई, मैं जैसा बता रहा हूँ वैसा तुम कर देना। <clears throat> कास पी एक्स का हो जाएगा साइन पी एक्स बटे में कितना, जो यक्स के बगल में है, यक्स के बगल में पी है तो वही होगा, बस काम खत्म, आंसर आ गया। देखा आपने? तो जब जब डरोगे तब तब ऐसे ही दिक्कतें आएंगी। डरना मना मेरे भाई, डरना मना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल करते हैं। ये तीन नंबर था, चार नंबर बताता हूँ आपको। कास क्यू एक्स का समाकलन करना है एक्स के सापेक्ष, तो साइन क्यू एक्स हो जाएगा, बटे में क्या आ जाएगा, क्यू आ जाएगा, है ना। अब की बार आपको जो सवाल मैं पूछूंगा वो उसका जवाब आप लोग comment में लिखिएगा, उसका जवाब आप लोग comment में लिखिएगा भाई। पांचवा सवाल देखिए, <clears throat> कास पाँच एक्स का समाकलन क्या होगा, खाली बॉक्स में क्या भरा जाएगा, आप मुझे comment में लिख देना, मैं देखूंगा comment, रिप्लाई करूंगा। कास पाँच एक्स का समाकलन क्या होगा, मेरे द्वारा जो तरीका बताया गया है अगर आपको समझ में आ गया होगा तो आप कहेंगे हाँ भाई आ गया, एकदम क्लियर। आप कहेंगे हाँ भाई आ गया और comment में आप लिख देंगे। मैं comment जरूर देखूंगा, मैं comment का रिप्लाई भी जरूर करूंगा, ठीक है। चलिए अब तो रहा यह सिंपल सा सवाल, लेकिन अब उसमें वैरायटी बढ़ेगी। वैरायटी बढ़ेगी कैसे बताता हूँ, देखिए दूसरे वैरायटी का सवाल पहला, cos three x plus two, इसका समाकलन क्या होगा। डरिएगा नहीं, मैं हूं तो कोई गम नहीं है, बस मेरे साथ रहो, एंजॉय करो सवाल का। कास का समाकलन क्या होता है, साइन होता है, sine three x plus two होगा, बटे में कौन आएगा, बटे में एक्स का गुणांक जो रहेगा वही आ जाएगा बटे में नीचे, बस। यक्स के बगल में क्या तीन है तो यही आएगा बटे में तीन, ये दो नहीं आएगा बटे में, सिर्फ यक्स के साथ जिसका गुणा हुआ वही आएगा। लास्ट में सी जोड़ देंगे। <clears throat> कैसा लग रहा है आप लोगों को ये जो तरीका मैं बता रहा हूँ, कैसा लग रहा है आप लोगों को? Cos two x plus one का समाकलन क्या होगा, sine two x plus one बटे में कितना, टू आएगा, बटे में कितना आ गया, टू आ गया। चला comment करो ना, sine two x plus one बटे में कितना, टू प्लस सी हो गया। चलिए अब आते हैं आगे <clears throat> तीसरा सवाल, cos ए एक्स प्लस बी है, इसका समाकलन करना है। हाँ, cos A x plus B है, इसका समाकलन करना है। तो डरना नहीं है मेरे भाई, डरना तो है ही नहीं। वीडियो कॉल पे जब पढ़ोगे तो एकदम से डर खत्म हो जाएगा। यहाँ भी देखो, यहाँ से भी डर खत्म करो। कास का समाकलन होता है sine, cos A x plus B का हो जाएगा sine A x plus B, बटे में कितना है, एक्स का गुणांक ए है, बस हो गया आंसर, आंसर आ गया। चौथा सवाल देखो मेरे मित्र, चौथा सवाल देखो। <clears throat> हम्म, cos m x plus n, इसका समाकलन बताओ। Cos m x plus n इसका समाकलन बताइए। तो एक्स का गुणांक एम है तो बटे में आ जाएगा, बस काम खत्म। कास का हो जाएगा sine, sine m x plus n बटे में कितना एम आ जाएगा, बस लास्ट में सी जोड़ देंगे, बस। क्या बात है, एकदम दिल खोल के comment में लिखना भाई, समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा, मज़ा आ रहा कि नहीं आ रहा, क्योंकि तुम्हारे comment से मुझे मोटिवेशन मिलता है। तुम्हारे comment के आधार पर मैं अगली वीडियो लाता हूँ, तो भैया ज़रूर बताना मुझे। अब आखिरी सवाल आपसे, अब आपसे मैं सवाल पूछने जा रहा हूँ, आप बताना उसका उत्तर कितना आएगा, comment में लिखिएगा। <clears throat> पांचवा सवाल आपके लिए एच डब्ल्यू है, यानी होमवर्क है। क्या है? Cos P x plus Q का समाकलन करना मेरे भाई, comment में इसका उत्तर लिखना है, आपके लिए है। कौन कौन बच्चा comment में लिखेगा उत्तर, जरा एक बार बता दो, मैं नज़दीक से देख लेता हूँ। हाँ, कौन कौन बच्चा इसका उत्तर comment में लिखेगा, सच में बता दो भाई, सच में बता दो। लिखोगे ना? हाँ लिख देना। चलो इस बॉक्स में क्या आएगा, ये आपकी जिम्मेदारी है, होमवर्क है। अब मैं आपको फिर अगले टाइप का सवाल बताता हूँ। मॉडल बदल बदल के जब बताएंगे तभी ना मजा आएगा। तीन चार मॉडल बता देंगे तो दिल में दिमाग में ठूस के भर देंगे। अगला मॉडल देखिए, कास बता रहा हूँ, कास यक्स बटे तीन का समाकलन। <clears throat> हम्म, कास यक्स बटे तीन का समाकलन क्या होगा, चेला चेली बताना मेरे भाई। कास यक्स बटे तीन का समाकलन साइन यक्स बटे तीन। और अब एक नई चीज इसमें आ गई, कास यक्स बाई तीन का हो जाएगा साइन एक्स बाई तीन, और जब पहले से बटे में रहेगा तो यहाँ गुणे में आएगा तीन। समझिए बात को, ये जो मैंने आपको बताया है यहाँ देखिए, यहाँ गुड़े में था तो बटे में आया, और जब यहाँ बटे में रहेगा तब यहाँ गुड़े में जाएगा, बटा के नीचे रहेगा तो वो गुड़ा के रूप में बन जाएगा। देखिए बटा के नीचे तीन था तो इस बार गुड़ा के रूप में तीन आ गया। बाकी कास एक्स बाई थ्री का साइन एक्स बाई थ्री होता है, ठीक है, हो गया काम। दूसरा सवाल, कास एक्स बाई फोर का समाकलन साइन एक्स बाई फोर होगा। कास का सूत्र साइन होता है, कास का समाकलन सूत्र साइन होता है। कास एक्स बाई फोर का साइन एक्स बाई फोर होगा, ठीक है, साइन एक्स बाई फोर। अब बटे का फोर यहाँ गुड़े आ जाएगा प्लस सी, ठीक है। कोई दिक्कत है भाई बताना। तीसरा सवाल, कास एक्स बाई फाइव का समाकलन क्या होगा? कास एक्स बटे पाँच का समाकलन साइन एक्स बटे पाँच, और गुड़े में पाँच शुरुआत में आ जाएगा, साइन एक्स बटे पाँच, और ये पाँच यहाँ भी लगा दीजिए, आंसर हो गया, ठीक है। चौथा सवाल देखिए, कास एक्स बाई ए का समाकलन तो हो जाएगा साइन एक्स बाई ए, और जो बटे का ये गुड़े बन जाएगा प्लस सी, काम खत्म। अब आपको होमवर्क देता हूँ, comment में लिखिए, इसके आगे comment में लिखिए, इसके तहत सवाल पूछता हूँ आपसे, पांचवा आपका एच डब्ल्यू रहेगा। comment में लिखिए कास एक्स बाई सिक्स का समाकलन, इसका उत्तर इस बॉक्स में क्या लिखा जाएगा आप comment में लिखेंगे तो मैं देखूंगा, मैं बड़ा खुश हो जाऊंगा कि चलिए बच्चे मेरे साथ मौज कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, ठीक है। कोई दिक्कत किसी को? किसी को दिक्कत आ? कोई दिक्कत है? बिल्कुल नहीं होगा भाई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, अगले तरह का क्वेश्चन लेके आते हैं, बहुत शानदार। Cos x by three plus two by five, ये देखो इसका समाकलन कैसे होगा मेरे भाई, इसका कैसे होगा समाकलन? बहुत ज़्यादा कठिन लग रहा क्या? कठिन नहीं है, बस सोचना आपके लिए कठिन है। मैं बता रहा हूँ ट्रिक इसका। कास का होगा साइन, जितना लिखा उतना उतार दीजिए, पूरा ब्रैकेट देख के नकल करके लिख दीजिए ऐसे। बटे में यक्स के बटे में तीन है, यहाँ गुड़े में तीन लगा दो बस काम खत्म। गुड़े में तीन लगा दो बस काम खत्म, आंसर आ गया। समाकलन दुनिया का सबसे आसान चैप्टर है, सच बता रहा हूँ।
Cos x by four plus one by three अगर ऐसे है, इसका समाकलन करना है तो कास का समाकलन साइन होता है, sine x by four plus one by three. X के नीचे अगर कुछ है तो यहाँ गुणे में लगा दो, बस काम खत्म, आंसर आ गया। आ गया ना मेरे मित्रों? बताना आप ईमानदारी से बताना, समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा? बोलिए, आ रहा कि नहीं आ रहा? आ रहा है, चलिए आ रहा तो फिर और सवाल हम आपको बताते हैं, <clears throat> ध्यान से देखिए। तीसरा सवाल, cos x by a plus one upon b, इसका आपको करना है समाकलन। कास का समाकलन साइन होता है, साइन एक्स बटा ए प्लस एक बटा बी, बटे में ए है तो यहाँ गुणे हो जाएगा, काम खत्म, आंसर आ गया। ठीक है, चौथा सवाल, कास एक्स बाई टू का समाकलन, ये फिर आपके लिए होमवर्क है, एच डब्ल्यू है, comment में लिखिए, comment में लिखिए कास एक्स बाई टू का समाकलन क्या होगा, जल्दी से comment में लिखिए। और अगर आपको वीडियो कॉल पे पढ़ना है हमसे तो मैं अपना फ़ोन नंबर फिर से आपको दे देता हूँ, आप हमारे साथ पाँच दिनों तक का फ्री वीडियो कॉल क्लास ले सकते हैं। देखिए फ़ोन नंबर है पचहत्तर पच्चीस इक्यासी अस्सी अड़तीस। ठीक है, इसी नंबर पर आप फ़ोन करिएगा, चाहे व्हाट्सएप पे लिख दीजिएगा सर मुझे पाँच दिन का वीडियो कॉल क्लास लेना है, वो भी फ्री वाला, तो आपको बिना किसी फीस के, बिना किसी ताम झाम के पाँच दिनों तक फ्री में वीडियो कॉल पे मैं पढ़ाऊँगा। सीधे आप क्लास में हमसे बात करते रहेंगे। इस क्लास में क्या हुआ, मैंने आपसे सवाल पूछा तो आप उसका जवाब comment में लिखेंगे या तो नहीं लिखेंगे, लेकिन वीडियो कॉलिंग जब बात होती रहती है उसमें तो लिखना है ही नहीं, सीधे बोल देना मुंह से। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.